केंद्रीय मंत्री giriraj singh ने Samrat Chaudhary को बिहार का अगला CM उम्मीदवार को के रूप में उन्होंने घोषणा की है। उसको लेकर सियासत भी अब शुरू हो गई है। हमारे साथ Congress के विधायक हैं प्रतिभा कुमारी जी। प्रतिभा जी, giriraj singh कह रहे हैं कि बिहार का अगला CM Samrat Chaudhary होगा, क्या वैकेंसी है अभी?
देखिए, वैकेंसी राजनीति में ना होती है और ना वैकेंसी के आधार पे कोई बनता है। जनता के भरोसा और विश्वास को जो जीतता है वो सत्ता में बना रहता है। अब गिरिराज जी सत्ता में बने रहने के लिए, मीडिया में बने रहने, सॉरी मीडिया में बने रहने के लिए और नए अपने अध्यक्ष को खुश करने के लिए कुछ कुछ अपना बोलते रहते हैं।
लगता है कि अब आने वाले समय में जो राजनीति है बिहार की वो पिछड़े की राजनीति होनी है। फिर कोई पिछड़ा
देखिए, मैं जात पात की बात नहीं करती। बिहार की ही नहीं पूरे देश की स्थिति भाजपा के लोगों ने इतना बदतर कर दिया है, जो बोलेगा उसकी बोलती बंद कर देना। और जब देश के सबसे बड़ी पार्टी Congress पार्टी के हमारे आदरणीय नेता राहुल गांधी जी जब जनता की आवाज़ को उठाते हैं तो उनकी आवाज़ को दबा दी जाती है। तो जनता समझ चुकी है कि जो पार्टी देश को आज़ादी दिलाई उसकी आवाज़ को बंद करने वाले ये लोग हैं, तो फिर आम आदमी के हित की बात ये कैसे करेंगे।
Samrat Chaudhary जो पगड़ी उन्होंने बांधा है, जो मुरेठा बांधा है, उन्होंने संकल्प ले लिया है कि जब तक हटाएंगे नहीं nitish kumar को तब तक हम मुरेठा खोलेंगे नहीं। लगता है कि इसी को लेकर लोगों में उत्साह है।
देखिए, अब कोई क्या करता है, कोई मुरेठा बांधता है कि क्या करता है, उनका अपना व्यक्तिगत निजी मामला है। वो क्या संकल्प लिए हैं, क्या अपने पार्टी को वादा करके आए हैं, ये उनका मामला है। ये हम नहीं जानते हैं कि क्यों वो पगड़ी बांध के घूम रहा है।
एक दूसरा सवाल है कि सासाराम और नालंदा में जो घटना घटी थी रामनवमी को लेकर, उसमें कई bjp नेताओं की गिरफ्तारी हुई है, बजरंग दल के नेताओं की गिरफ्तारी हुई है, उसके विरोध में आज तमाम bjp के नेता धरना दे रहे हैं।
देखिए, ये तो अब तो धीरे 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 बिहार की भी जनता समझ गई, देश की जनता तो, गुजरात की जनता तो समझ ही रही थी जिस तरीके से गोधरा कांड के जो आरोपी लोग थे उनको जिस ए, क्या बोलते सबूत के आधार पर जिस तरीके से छोड़ दिया गया, तो अब बिहार की जनता भी समझ गई है कि ये जब तक ये लोग सत्ता में थे तब तक तो यहाँ रामनवमी में किसी तरह का कोई उपद्रव नहीं हुआ, इनके जाते ही ऐसा क्यों हो गया? चूंकि ये तो बेरोजगार हो गए, जब बेरोजगार होंगे तो कुछ ना कुछ खुराफात तो करेंगे ही। तो ये बात बिहार की जनता समझ चुकी है और माननीय मुख्यमंत्री जी हर एक छोटी छोटी चीजों पे ध्यान देते हैं और बिहार में ये सब नहीं चलने वाला है।
लगता है कि लोकसभा चुनाव तक कुछ और होगा, आपको आशंका है क्या?
नहीं नहीं, ऐसा सरकार और प्रशासन पूरे अलर्ट मोड में है, ये लोग कुछ भी करेंगे सफल नहीं होंगे।
एक और सवाल है कि बड़े पैमाने पर शिक्षकों की बहाली होनी है, कल कैबिनेट ने मंजूरी भी दे दी। लगता है कि जो युवा डिमांड कर रहे थे उनकी डिमांड अब पूरी हो जाएगी, एक बड़ा जो है एक तरह से बहाली जब होगी।
जी बिल्कुल, डेढ़ लाख शिक्षकों की बहाली होगी तो बहुत से नौजवानों को रोजगार मिल जाएगा। और सरकार जिस तरीके से लोग भ्रम फैला रहे हैं शिक्षकों को लेकर के, मैं तो आपके चैनल के माध्यम से ही कहना चाहती हूँ कि उनके भ्रम में बिल्कुल नहीं आए। सरकार रोजी रोटी देने में विश्वास करती है, किसी की रोजी छीनने में विश्वास नहीं करती।
बिल्कुल कांग्रेस के विधायक हैं प्रतिभा कुमारी, उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि जिस तरह से giriraj singh ने Samrat Chaudhary को मुख्यमंत्री के उम्मीदवार के रूप में घोषित करने की बात कही है, ये giriraj singh प्रदेश अध्यक्ष को खुश करने को लेकर इस तरह के बयानबाजी कर रहे हैं। कैमरामैन श्याम के साथ अवनीश कुमार, KASHISH NEWS, पटना।